प्रिय जनपदवासियों, मैं जिलाधिकारी उन्नाव प्रवीण कुमार। जनपद में पिछले दो दिनों में, यानी दिनांक चार और पाँच दिसंबर को कोविड नाइन्टीन के जो रिज़ल्ट आए हैं, उसमें संख्या बढ़ी है और विशेष रूप से शुक्लागंज और उन्नाव कस्बे में ये संख्या बढ़ी है। इसमें कुछ जो सैंपलिंग कराई गई थी, उसमें बैंक्वेट हॉल की भी सैंपलिंग थी। वहाँ जो कैटरिंग में लगे हुए स्टाफ थे, उनकी, उनका पॉजिटिव रिज़ल्ट आया है। अतः मैं सभी से अनुरोध करूँगा कि इस समय जो शादियाँ या अन्य समारोह चल रहे हैं, उसमें अत्यंत सावधानी बरतें। जो कोविड नाइन्टीन का प्रोटोकॉल है, जितनी संख्या निर्धारित है, इतनी संख्या में ही लोगों को सीमित रखें। इसके अतिरिक्त जो खाना खाने के समय जो बर्तन उपयोग हो रहे हैं, जो चम्मच है या बड़े चम्मच जिनसे सामान निकाला जा रहा है, उसके बजाय ये व्यवस्था सुनिश्चित करें कि लोगों को देने के लिए स्टाफ नियुक्त रहे, ताकि हर व्यक्ति वही चम्मच या अन्य बर्तन टच ना करे। इसके साथ ही बारात में फूल माला देने से अच्छा होगा कि हर बाराती को एक सैनिटाइज़र 50 एमएल का दिया जाए, ताकि वह सुरक्षित रह सके। अत्यंत सावधान रहने का समय पुनः आ गया है। बाज़ारों में या अन्य जगह लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, मास्क अवश्य लगाएँ, तभी हम इससे बचकर रह सकते हैं। धन्यवाद।